बंसल जी मौजूद हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं राज्यसभा के। बहुत शुक्रिया आपका Naresh Bansal जी। Joshimath की जो विपत्ति है वो हम सब के सामने है, पूरे देश के सामने है। चाहते हुए भी Joshimath को बचाया नहीं जा पा रहा है, क्या कारण है?
नहीं, अभी ये कहना गलत है कि Joshimath को बचाया नहीं जा रहा है। विपत्ति आई है और हम पहाड़ के लोग विपत्तियों का सामना बहादुरी के साथ करते हैं, सीमाओं की रक्षा भी बहादुरी के साथ करते हैं, मनोबल के साथ हम उसका सामना कर रहे हैं। सरकार संवेदनशील है, पूरी तरह भाई बहनों के साथ खड़ी है। इस विपत्ति में सरकार कहीं उनसे अलग नहीं है। सरकार हर प्रकार की सहायता उन तक पहुंचाने का प्रयत्न कर रही है और सब मिलकर के इस विपत्ति से निपटेंगे निश्चित रूप से। और अब वो समय है कि सब प्रकार का अध्ययन होगा। उसके लिए मुख्यमंत्री जी ने टीमें भी बनाई है, CBRI Roorkee, Wadia Institute, Geological Survey of India आदि के जो वैज्ञानिक हैं, सबको लेकर के एक्सपर्ट राय पंद्रह दिन में आएगी। उसके आधार पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट का जो प्लान है वो वहां पर बनेगा।
बंसल जी, मैं ये कह पाने की स्थिति में हूँ जो मेरे पास जानकारी उपलब्ध है, और अगर इससे एक्सेस है तो आप ज़रूर हमारे साथ साझा करें। अभी तक कोई ठोस एक्शन प्लान के साथ Joshimath में राज्य की सरकार तो मुझे दिखाई नहीं दे रही। देखिए लोगों की प्रतिक्रिया, न खाने को मिल रहा है, उनसे कह दिया गया ओवरनाइट घर खाली करो, कहाँ जाएंगे ये बेचारे?
आप ये देखिए, सरकार ने अस्थायी भवनों की व्यवस्था की है। लगभग साढ़े तीन हजार लोगों के रुकने की व्यवस्था दो स्थान पीपल कोटी वो छाटे गए हैं। और सरकार की पहली प्राथमिकता मानव जीवन को बचाने की है। अगर भवन गिरासू है, उसमें गिरने के बाद लोग दब गए तो क्या होगा? तो इसलिए उनसे निवेदन किया गया है कि वो उसको खाली करें। उनको जो आपदाग्रस्त राशि होती है नियम के अनुसार वो दी गई है। चार हजार रुपए महीना किराए की बात उनकी की गई है। और उन जो अस्थायी आवास बनाए गए हैं, शरणा-, शरणार्थी स्थल बनाए गए हैं, उनमें उनके लिए भोजन की व्यवस्था, दवा की व्यवस्था, कंबल की व्यवस्था, ये सब की जा रही है। प्रधान मुख्यमंत्री जी के फाइनेंस सेक्रेटरी हमारे गढ़वाल के कमिश्नर वहां कैंप कर रहे हैं। वहां के जिलाधीश मिस्टर खुराना दिन रात एक किए हैं सब टीमों को करने के। अब सात दिन के अंदर धीरे धीरे जैसे आपदा का पता लगा है, आकलन अलग हो रहा है और सहायता अलग की जा रही है, तो सब प्रकार की चीजें हो रही हैं।
सर, सहायता तो आप कर रहे हैं, लेकिन आपके पास भी खूब ग्राउंड से फीडबैक आ रहे होंगे, आपके भी बहुत जानने वाले होंगे, वो निश्चित रूप से आपको फीडबैक दे रहे होंगे कि दरारें बहुत गहरी होती जा रही हैं।
ये कहना कि दिखाई नहीं दे रहा कुछ, मुख्यमंत्री स्वयं, मुख्यमंत्री स्वयं ग्राउंड जीरो पर गए हैं, मुख्यमंत्री स्वयं ग्राउंड जीरो पर गए हैं, प्रधानमंत्री जी ने हाई लेवल मीटिंग ली है। डिजास्टर मैनेजमेंट, होम मिनिस्ट्री और नमामि गंगे की टीमें वहां आकलन के लिए गई हैं, लेकिन आकलन करने में थोड़ा समय लगता है। सब चीजों का आकलन होगा, जिनका नुकसान हुआ उसका भी आकलन होगा, उनको जो कुछ सहायता करनी है उसका भी आकलन होगा।
तो सर, ये Joshimath की प्रॉब्लम सर प्राकृतिक नहीं है, ये ह्यूमैनिटेरियन प्रॉब्लम है जो मानव निर्मित है।
सहायता के मानक बदलने की आवश्यकता पड़ी तो वो भी बदले जाएंगे। सरकार संवेदनशीलता के साथ खड़ी है।
हम इसको समझना क्यों नहीं चाहते हैं सर?
Joshimath अलग नहीं है, Joshimath के भाई बहन हमारे भाई बहन
इसमें दोषारोपण से कोई काम नहीं चलने वाला सर, हमें पहाड़ के लिए समग्रता से सोचना पड़ेगा।
हमारा दुख।
बिल्कुल समग्रता से सोचा जा रहा है। और मैं आपकी इस बात से बिल्कुल सहमत नहीं हूं कि मैदान की मानसिकता अलग है, मैदान पहाड़ को मैदान करना चाहता है। अगर पहाड़ नहीं रहेगा तो मैदान भी नहीं रहेगा।
तो सर मैदानी मानसिकता ही तो है कि आज पहाड़ की क्या हालत हो गई है सर, कि एक पूरा शहर खत्म हो रहा है सर, पूरी एक सभ्यता खत्म हो रही है।
पहाड़ है तो मैदान है, नहीं है ये मानसिकता। अगर पहाड़ नहीं है तो मैदान का अस्तित्व समाप्त हो जाएगा उसी दिन। नहीं, सभ्यता खत्म नहीं होने दी जाएगी। भारत की सभ्यता है, हमारी प्राचीन सभ्यता है, देवभूमि है।
कैसे सर? सर नाइन अक्टूबर से देख रहा हूं सर, अभी जनवरी आ गया है, दरारें जो हेयर लाइन थी आज इतनी बड़ी बड़ी दरारें हो गई हैं, लोगों से उनके घर खाली कराए जा रहे हैं। आप कह रहे हैं सब ठीक है,
भाई जब जिस जगह पर आ रही, जब दरारें हो गई तो उनका जीवन बचाना है कि नहीं बचाना, बताइए।
तो वही तो कह रहा हूं सर कि, कि कितना समय लेंगे आप?
आप क्या चाहते हैं कि दरारें बढ़ती रहे और वो उसी में रहे?
अगर अक्टूबर से ये प्रयास शुरू होते तो आज ये नौबत तो नहीं आती ना।
प्रयास जब से आ रहे हो रहा है, उसमें काम हो रहा है, जल्दी हो रहा है। और इस समय मानव जीवन बचाने की आवश्यकता है, उनकी सहायता की आवश्यकता है।
जब तक प्रॉब्लम को आप स्वीकारेंगे नहीं ना, उसका समाधान मुश्किल है।
मेरा आपसे भी निवेदन है कि लोगों के मन की निराशा को बढ़ाने के बजाय उनका मनोबल मजबूत करिए। सरकार और लोग मिलकर इस आपदा से निपटेंगे, इस आपदा से बाहर निकलेंगे।
बंसल जी, मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि एक बार आप Joshimath जरूर विजिट कर लें, और जो आप मुझे कह रहे हैं कि मैं निराश न करूं लोगों को, जरा उनके बीच जाकर ये बात आप कन्वे करें।
मैं आपको नहीं कह रहा, मैं सबको कह रहा हूं, ये सबका कर्तव्य है कि मनोबल बढ़ाने बढ़ाना चाहिए इस समय, क्योंकि आपदा से निपटना है।
आप उनके बीच जाएं जिनके सर अपने घर गए हैं ना सर, आप उनकी तकलीफों को समझें।
मैं समझ रहा हूं भाई साहब, उन्नीस सौ इक्यानवे में भूकंप आया, बिना किसी उसके धराशायी हो गए मकान। आपदा तो आपदा है। अब इस समय जो आपदा आई है उससे मिलजुल करके निपटेंगे।
तो वही तो कह रहा हूं कि सर जाइए और उनसे मिल के आइए सर, और उनकी तकलीफ को बांटिए।
मकानों में दरारें आई है, मकान खतरनाक हो गए हैं, तो उनमें रहना, उनमें रहना आवश्यक है कि उनसे शिफ्ट करना आवश्यक है?
और ये विकास की अंधी दौड़ में पहाड़ को मत ढकेलिए सर, मैं ये समझाना चाहता हूं।
बिल्कुल नहीं धकेल रहे हैं। प्रधानमंत्री जी स्वयं अपडेट ले रहे हैं, स्वयं सब प्रकार की मदद का आश्वासन केंद्र की सरकार ने दिया है। प्रदेश की सरकार पहले दिन से ही त्वरित गति से काम कर रही है। हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी और कमिश्नर वहां पर कैंप किए हुए हैं, डीएम वहां काम कर रहे हैं।
जी, वो आप बता चुके हैं सर। बहुत शुक्रिया आपका। मैं सर मेरे साथ बने रहिएगा, बहुत ही खास खास मेहमान है सर।
राहत का देखिए, आपदा के समय
इस परिचर्चा को थोड़ा सा एक नेक्स्ट लेवल पे ले चलते हैं।
मेरी बात सुनिए, आपदा के समय पहली।
मैं डॉक्टर।